जय महाकोल जय महासनिय नमस्काँ दोस्तों मेरे यूटे चैनल आल्मिर्स घ्यान सागर में आपका स्वागत है दोस्तों मुझे कमेंट किया गया था कमेंट किये थे आप लोगों रहे और फोन में भी जो वसीकर मंत्र और मोहनी मंत्र इसके बारे में मुझे पूछा गया था तो उन्हीं के लिए वीडियो है मैं ये जो मंत्र आपको दे रहा हूं मैं कुछ बात बताने चाहूंगा आप जो है मेरे वीडियो में या मेरे चैनल में जो भी जन करीदी उसका सदी प्रोक करें जन कल्यान के निकरें और आप जो है यस कमाएं मैं किसि वी मेरे चैनल में जो भी जोवना है मैं किसी की मैं पैसो के लिए अथ्वा किसी लाप के लिए नहीं जन का कल्यान हो सबका भला हो सबका घरप्रिवार सब से मंगल हो यहीं कामना यहीं उद्देश के साथ में मंत्र जय विद्या सिखा रहा हूं तो इसका विधी में बता देता हूं इस मंत्र को आप सुब दिन तिथी में होली दिपावाली महासिरवात्ति कुरूप विश्या और अन्या विशेश सुब दिन में इसे सिध्ध करने की विधी यहां है आप किसी कुशक्यासन लाल आशन उनका उसमें आप बैठेंगे लाल वस्त धारन करेंगे और उपका मुख होगा उत्तर दि का और अर्वा चावल शफेद वह आप ले जाएंगे और अब जब यह सब समागी कठा कर लेंगे अब जी दिन सिध्य करना होगा दिवाली दिन सिध्य करें बड़ी उत्तम होगा उस दिन आप बैठ जाए कुश में जल छिड़क लें जल थोड़ा से जल मुख में ले लें इसके बाद में अब जेब बैठ जाएं पूजा परणाम करें उसके बाद गड़ेश पूजा गुरु पूजा नवगरह देवता पूजा करने के बाद में आप इस मंतर कुन मिसके आज्या ले करके मंतर जाब करेंगे मंतर जाब करने की संख्या है एक स्वाड बार आप राति के 12जे से 3 बज की बध्य गारेंगे तीन घंड करेंगे अती उत्तम है रातभर करेंगे तो अती उत्तम है गणेश, गुरु इन सब के नामे धूब देना है, धूब देना है, फुल चढ़ाना है, नावगरत देवी देवी देटा, जो भी है देवी देटा आपने सब में देदेंगे, जल छड़क देंगे और शिंदूर चढ़ा देंगे, चढ़ाने के बाद में आपको ग्यारा करके हो जागी, मंत्रा सिद्ध हो जाएगी, इसको प्रयोग करने की विधी, इसको प्रयोग करने की विधी यहां है, कि आप इसको जब भी सिद्ध हो जाएगा, उसके बाद जब आपको प्रयोग करना है, देख जो है भोश पत्र, भोश पत्र, देखें, यह भोश पत्र ह जो है मैं अच्छा सबको तिखा देता हूं निकाल करके यह देखिए भोज पत्र है यह आपको दुकान मिल जागे जहां पूजा समागरी जो है मिलती है वहाँ पे इसमें आप जिस बैक्ति को वसमे करना चाहते है उसका नाम उसका मा का नाम और उसके नीचे में लिखेंगे अपना नाम लिखने के बाद में आप एक सहथ लेने के थोड़ी सी पांच रुप्या-दास रो मिल जाएगी अगर देशी सहथ हो तो बड़ी अच्छी बात है उस सहथ में उस नाम को दुबा देना है जिसमें प्रयोग करेंगे उस समय के बात है उस समय कुछकास में बैठ दुबा दें उसे करने के बाद इस मंत्र को जो है आप 21 बार जो है पाट करेंगे यह कि बास पाट करने में एक मंत्र पढ़ने के बाद में आप उसे फोग मारेंगे ऐसे करके 21 बार मंत्र पढ़ गई फोग मारेंगे 21 बार होने के बाद में उस डिबी को या उस पात्र को आप उसे जगह रख दें ताकि कोई न देखे और उसे नहीं तो कहीं सुनसान जगह में आप उसे दफना दें ऐसे जगह में रखें उसका खुला होगा उसका प्रभाव समापत हो जाएगा तो यह रख दें बस यही इसका विधी है सिध्धी करने के विधी और प्रयोग करने के विधी अब जान लीजी इसका मंत्र मंत्र जो है इस प्रकार है मंत्र में description में लिग दूँगा आप हाँ इसके शोट ले ले और देख ले मंत्र इस तरह है मोहनी जोहनी दो बहनी एक बहनी रडिया वाली भजा दूसरा बहनी राजा मोहे प्रजाब मोहे गन हिस्तिनापूर के दुर्योधन बव मोहे आग पूरुष के संगी आगमा खेले कुदे आगमा नहाए सत में दूरपती नारी के मोहे हो ही था अमुक मोरपर अमुक है वहाँ पर विशेष का नाम लिखेंगे जिसा वह समय करने चाहते इस तरह पूरुष करेंगे उसके बाद में जो है बस इतना ही कर देंगे अर लास्टम में हमेसा बोला जाता है कि मेरी भक्ति मेरे गुरूप सक्ति इस तो महात पारवत्ति के जहाँ सिर्वात से यह चीज हो जाए यह हमेशा हर मंद्रम बुला जाता है कि मेरी तो भक्ति है गुरुप शक्ति है तो यह जो है बोल दें करने के बाद में आप देखेंगे कि बहुत जल्दी ही उसको प्रभाव जो है उस बक्ति का बदनने लगेगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आएग तो एक लाइक जरूर करें कुछ बात कंफ्यूज है तो कमेंट करें दोस्तों में सेयर करें वाट्साप में फेस्बुक में आप जहां पी सेयर करें सेयर करें और कोई बात हो तो कमेंट जरूर करें एक लाइक करें अब मेरे चैनल में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दो लेक नादूरी परुदान वम अरो दोजाः नारी लेयारी टार गुदानुटल सुड़ाइन लेकर टारी लेदित लेकर बाल अरी लेकर कि लेकर लेकर भीडरियों दोटने देडिए.